Hello everyone, welcome back to my channel. This is part four of the cell cycle control system. तीन पार्ट्स मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ। ओके, सो सेल डिवीज़न को कंट्रोल करता है C D K, cyclin, A P C. ये सब की बात मैं ऑलरेडी कर चुकी हूँ। सेल साइकिल मतलब कि जी वन फेज़ से एम फेज़ में जाना, एस फेज़ में जाना, देन जी टू फेज़ में जाना है, एम फेज़ में जाना। और क्रोमोसोम डीएनए पूरा रेप्लिकेट हो गया है, सही से रेप्लिकेट हो गया है, कोई डीएनए डैमेज नहीं है, और एनाफेज में और सही से सेग्रीगेट हो गया है, इक्वली सेग्रीगेट हो गया है डीएनए। ये सब चेक करता है cyclin, cdk, एपीसी। बट सेल का जो प्रोलिफरेशन है, सेल का नंबर कि वो कितनी बार डिवाइड करेगा, एक बार, दो बार। अगर सेल ऐसे कॉन्टीन्यूसली ऐसे डिवाइड करता ही चला जाएगा तो ट्यूमर फॉर्मेशन हो जाएगा, राइट। सो सेल का प्रोलिफरेशन मतलब उसका डिवीज़न कि कितनी बार होना है। इसके अलावा सेल की ग्रोथ कि उसकी ग्रोथ कितनी होनी है। अब ये नहीं है कि सेल डिवीज़न हो गया उसके बाद, उसके बाद उसकी ग्रोथ हो नहीं रही है तो छोटे छोटे सेल बनेंगे, बिल्कुल छोटे छोटे से सेल। और अगर सेल ग्रोथ हो रही है तो बस हो ही जा रही है, वो रुक ही नहीं रही है, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। तो जो सेल का डिवीज़न है मतलब वो कितनी बार डिवाइड होगा, उसकी ग्रोथ और सेल की डेथ कि एपोप्टोसिस, ऐसे ही तो एपोप्टोसिस नहीं हो रहा है कि प्रोग्राम सेल डेथ, उसको भी कंट्रोल करना है। तो जो ये कं-, ये सबका कंट्रोल सिस्टम है वो करता है एक्स्ट्रा सेलुलर सिग्नल मॉलिक्यूल्स होते हैं कुछ, जो ये सब चीज़ों को कंट्रोल करते हैं। इनको तीन क्लासेस में डिवाइड किया है, mitogens, growth factors and survival factors. Mitogens वो है जो सेल के प्रोलिफरेशन को कंट्रोल करेंगे। प्रोलिफरेशन मतलब डिवीज़न को, कि कितनी बार डिवाइड करेगा और कब डिवाइड करेगा, राइट। अब सेल को ऐसा थोड़ी ना कोई सपने आएंगे कि हाँ चलो अभी डिवाइड होना है, डिवाइड हो जाएगा। उसको कोई सिग्नल आएगा ना बाहर से, तभी तो उसको पता चलेगा now we have to divide. So mitogen वो काम करता है, सिग्नल का काम करता है। वो माइटोजन सेल के अंदर सिग्नल भेजता है कि अब डिवाइड करना है। देन ग्रोथ फैक्टर्स जो, जो सेल की ग्रोथ को कंट्रोल करेंगे कि सेल को कितनी ग्रोथ करनी है और कब करनी है और कब रुक जाना है। देन सर्वाइवल फैक्टर जो सेल को एपोप्टोसिस से रोकेंगे, प्रोग्राम सेल डेथ से रोकेंगे, सर्वाइव करवाएंगे मतलब उसको। इस वीडियो में मैं बात करूंगी mitogens के बारे में। Mitogens stimulate cell division. जो फर्स्ट माइटोजन आइडेंटिफाई हुआ था वो था PDGF, platelet derived growth factor. This is platelet. इसमें ये, अ, अंदर जो दिख रहे हैं सिक्रेटरी वेसिकल्स हैं कुछ, इनमें कुछ सिक्रेटरी वेसिकल्स में mitogens प्रेजेंट होते हैं। अब कहीं पर जब वूंड हो जाता है तो वहाँ पर ब्लड क्लोथिंग होती है। कौन कराता है? प्लेटिलेट कराता है। तो हम देखते हैं कि थोड़े दिन बाद वहाँ पर खुद ही हीलिंग हो जाती है। तो वो हीलिंग कैसे होती है? आसपास के जो डैमेज सेल होते हैं उन्हें कैसे पता चलता है कि अब हमने डिवाइड होना और यहाँ पर हीलिंग करानी है? वो पता चलता है उन्हें माइटोजन से। और माइटोजन कौन सिक्रीट करता है? प्लेटिलेट सिक्रीट करता है। तो जो प्लेटिलेट के अंदर से माइटोजेंस निकलते हैं सिक्रीटरी वेसिकल्स से, वो आसपास से सेल की डिवीज़न करवाते हैं, उन्हें सिग्नल देते हैं कि अब तुम्हें डिवाइड होना है। इस वजह से वाउंड की हीलिंग हो पाती है, ऑटोमेटिकली हील हो जाता है। Epidermal growth factor, epidermal growth factor ये भी माइटोजन की तरह काम करता है। एपिडर्मल ग्रोथ फैक्टर का मतलब ये नहीं कि सिर्फ ये एपिडर्मल सेल्स को स्टिमुलेट करेगा, एपिथेलियल, नॉन एपिथेलियल सारे तरह के सेल्स को स्टिमुलेट करेगा डिवाइड होने के लिए। ग्रोथ फैक्टर यहाँ पे माइटोजन वाला ग्रोथ फैक्टर, राइट। सिर्फ ग्रोथ फैक्टर का मतलब ये नहीं है कि ये सेल की ग्रोथ करा रहा है, it is for cell division, proliferation के लिए। देन एरिथ्रोपोइटिन जो कि प्रोलिफरेशन कराता है रेड ब्लड सेल प्रिकर्सर्स। देन कुछ इनहिबिटरी एक्स्ट्रासेलुलर सिग्नल प्रोटीन्स भी होते हैं जो सेल डिवीजन को रोकेंगे। इसका एग्जांपल है T G F beta. T G F is for transforming growth factor. Mitogens के कुछ और फंक्शंस भी है, cell growth, survival, differentiation, migration, other than this cell proliferation. Okay, so ये सेल की फेजेस हैं, mitosis G one, S and G two. जब तक माइटोजन सिग्नल नहीं आता कि सेल को कोई माइटोजन का सिग्नल नहीं आया कि डिवाइड होना है, तो सेल यहीं पर अरेस्ट रहता है। जी नॉट एक फेज़ होता है जहाँ पर अरेस्ट होकर रहती है। जी नॉट में सेल कुछ दिन के लिए भी जा सकता है, कुछ हफ्तों के लिए, और क्या पता यहाँ परमानेंटली रहे। लाइक नर्व सेल्स जो कभी डिवाइड नहीं करते वो जी नॉट में रहते हैं और कुछ टेम्परेरी पीरियड के लिए जाते हैं। जैसे ही उनको कोई माइटोजन आके स्टिमुलेट करता है कि अभी डिवाइड होना है, तो वो जी नोट से जी वन में चले जाते हैं और जी वन से देन एस में, G two then M again. Like जैसे कोई, जैसे लीवर के सेल्स हैं जो जनरली डिवाइड नहीं करते, लेकिन अगर वो जी नोट में रहेंगे, लेकिन अगर कोई डैमेज हो जाए, कोई इंटरनल डैमेज हो जाए, तो वहाँ पे दोबारा से सेल बनने स्टार्ट हो जाएंगे। तो वहाँ के सेल जो है वो वापस जी वन में जाएंगे और डिवाइड होने स्टार्ट कर देंगे। तो वो डैमेज का उन्हें कैसे पता चलेगा कि डिवाइड होना है? माइटोजन से पता चलेगा कि माइटोजन आके उनको स्टिमुलेट करेगा कि अभी डिवाइड होना है रिपेयरिंग के लिए, राइट। जो सेल साइकिल का कंट्रोल सिस्टम है, मतलब जो इंट्रा सेलुलर कंट्रोल सिस्टम है, वो जी वन सी डी के से स्टार्ट होता है कि जी वन से G one S C D K activate होता है, देन फर्दर काम होता है। सो, जो माइटोजन एक्टिवेट करेगा, जो माइटोजन स्टिमुलेट करेगा, वो जी वन सी डी के को स्टिमुलेट करेगा ताकि वो आगे का सिस्टम सब स्टार्ट कर सके। तो जो यहाँ पे एक मैंने बताया था लास्ट वीडियो में, favourable extra cellular environment, then C D K, G one C D K activate हो जाएगा। तो कह सकता है कि यहाँ पर इसका मतलब ये हो सकता है, एक मतलब हो सकता है कि माइटोजन आ जाएगा और माइटोजन से स्टिमुलेशन मिल जाएगा तो जी वन सी डी के स्टार्ट हो जाएगा।
Okay, so this is the mechanism कि माइटोजन जी वन सी डी के को और जी वन एस सी डी के को कैसे एक्टिवेट करता है। This is plasma membrane, इसमें माइटोजन रिसेप्टर प्रेजेंट होता है जहाँ पर माइटोजन आकर के बाइंड हो जाएगा। ये आगे एक्टिवेट करेगा रेस को। रेस एक प्रोटीन है, जी टी पी एस प्रोटीन होता है, जी टी पी बाइंड होता है तो एक्टिवेट हो जाता है। जैसे ही यहाँ पर माइटोजन बाइंड होएगा, यहाँ पर जी टी पी बाउंड हो जाएगा और रेस एक्टिवेट हो जाएगा और ये एक्टिवेट करेगा मैप काइनेज को। मैप काइनेज आगे कुछ ट्रांसक्रिप्शन रेगुलेटरी प्रोटीन होते हैं उनको एक्टिवेट करता है। कैसे एक्टिवेट करे, करेगा? उन पे फॉस्फेट ऐड करके, क्योंकि ये काइनेज है, फॉस्फेट ऐड करेगा, राइट। सो ये जो है ना, यहाँ से एक्टिवेशन हो रहा है, RAS then MAP kinase activate हो रहा है, ये सेल सिग्नलिंग है, ये हम आगे डिस्कस करेंगे कि क्या है। देन ये न्यूक्लियस में जाएगा, अभी तक साइटोप्लाज्म में थे, न्यूक्लियस में जा कर के ये रेगुलेट करेगा किसको, मिक के ट्रांसक्रिप्शन को, क्योंकि ये ट्रांसक्रिप्शन रेगुलेटरी प्रोटीन है। ये वो प्रोटीन होते हैं जो किसी भी जीन के ट्रांसक्रिप्शन को रेगुलेट करते हैं कि अगर ये प्रोटीन आके प्रेजेंट वहाँ पे बाइंड करेगा जीन के आसपास तो वो जीन ट्रांसक्राइब होएगा, नहीं तो नहीं होएगा। It is like on off system होता है, या फिर कितना बनेगा कि कम बनेगा एम आर एन ए ज़्यादा बनेगा, तो ये रेगुलेटरी प्रोटीन्स होते हैं। रेगुलेटरी प्रोटीन बाइंड करेगा, मिक प्रोटीन बनेगा। मिक अगेन एक रेगुलेटरी प्रोटीन है जो कि किसके ट्रांसक्रिप्शन को रेगुलेट करेगा, जी वन सी डी के को, जी वन साइक्लिन के, सॉरी जी वन साइक्लिन के प्रोडक्शन को, ट्रांसक्रिप्शन को ये रेगुलेट करेगा मिक प्रोटीन आकर के। ये बन जाएगा जी वन साइक्लिन, ये एक्टिव जी वन सी डी के बना लेगा अपने सी डी के से बाइंड होकर के। सेल में प्रेजेंट होता है ई टू एफ प्रोटीन, ये भी रेगुलेटरी प्रोटीन है जो कि ट्रांसक्रिप्शन को रेगुलेट करते हैं। ये इनएक्टिव फॉर्म में प्रेजेंट होता है, इसको इनएक्टिव बना के रखता है R B protein. R B is for retinoblastoma protein, ये एक फैमिली है रेटिनोब्लास्टोमा फैमिली। जब एक्टिव जी वन सी डी के आ जाएगा, वो जो ये आर बी प्रोटीन है इसको फॉस्फोराइलेट कर देगा। यू कैन सी हियर, ये फॉस्फोराइलेट हो गया और जैसे ही ये फॉस्फोराइलेट होगा ये इनएक्टिव हो जाएगा, और ये इनएक्टिव हो जाएगा तो इसको छोड़ देगा ई टू एफ प्रोटीन को, ये एक्टिव हो जाएगा। अब E two F protein active होते ही जो दूसरे जीन्स हैं जिन्हें जी वन एस साइक्लिन बनाना है, एस साइक्लिन बनाना है, उनको ये रेगुलेट करेगा, उनके ट्रांसक्रिप्शन को। अब जी वन एस साइक्लिन बन जाएगा, फिर एस साइक्लिन बन जाएगा। जी वन एस साइक्लिन बनते ही वो अपने सी डी के से बाइंड हो जाएगा, जिससे S G one S C D K बन जाएगा, और जी वन एस सी डी के आगे एक्टिव करेगा एस सी डी के को, और जिससे फाइनली क्या बन जाएगा, हो, होने स्टार्ट हो जाएगा डी एन ए सिंथेसिस। एंड यहाँ पर पॉजिटिव फीडबैक है कि जितना ज़्यादा एक्टिव जी वन सी डी के बनेगा उतना ज़्यादा और active E two F protein बनेगा, मतलब उतने ज़्यादा रैप प्रोटीन का और ज़्यादा फॉस्फोराइलेशन होगा, उसको इनएक्टिव किया जाएगा। I see you next video, thank you so much.